हाय बच्चों, कैसे आप लोग? चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। आज के लेक्चर में हम आपको यहाँ पर हमने एक canal सेक्शन शो किया है। देखो मैंने यहाँ पर कुछ भी शो नहीं किया है, सब आपको शो करके दिखाएंगे कि क्या इसमें बर्म होता है, क्या फ्री बोर्ड होता है, क्या सर्विस रोड कहाँ पर होता है, सर्विस रोड डोवेल कहाँ पर, स्लोप कितना होता है, हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन कितनी होती है। ठीक है, बस हमने यहाँ पर एक आपका सेक्शन बना के दिखाया कि canal सेक्शन कैसा बनाया जाता है। ठीक है, तो इस बारे में हमने सिर्फ यहाँ पर आपको ड्रॉ करके दिखाया। अब इसमें सब चीज़ें हम आपको शो करके दिखाएंगे कि कौन सी चीज़ कहाँ पर आती है, क्या बोला जाता है उसको। ठीक है, तो यहाँ पर ये हमने एक canal सेक्शन बनाया है आपका। ठीक है, canal सेक्शन बनाया और ये उसकी कुछ टेक्निकल टर्म है, डिफरेंट डिफरेंट टेक्निकल टर्म है। जैसे बर्म कहाँ पर होता है, कितना लिया जाता है, फ्री बोर्ड क्या होता है, कितना लिया जाता है, सर्विस रोड कितना लिया जाता है आपका, डोवेल कितना लिया जाता है, स्लोप आप कितना लेते हैं फिलिंग में और कटिंग में, ठीक है, और हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन आपकी कितनी होती है। ठीक है, तो ये सब कुछ होती है। देखो canal आपकी कैसे बनाई जाती है, canal आपकी ऐसे बनाई जाती है जैसे हमने यहाँ पर बनाई है। देखो यहाँ पर मैंने ये लाइन बनाई है, जिस पर मैं ये लाइन बनाई है, जिस पर मैंने ऐसे किया हुआ है, यहाँ पर ये आपके ग्राउंड लेवल के सिंबल शो किए हुए हैं, ये ग्राउंड लेवल के मैंने सिंबल शो किए हुए हैं। तो ये लाइन है यहाँ पर, ठीक है, तो ये कैसी लाइन है, ये है N S L, natural surface level. ठीक है, क्या है, नेचुरल सरफेस लेवल, या मैं इसको ग्राउंड लेवल भी बोल सकता हूँ। तो ये एक ग्राउंड लेवल की लाइन है। ग्राउंड लेवल की लाइन पर मैंने क्या किया, नहर की canal का सेक्शन बनाया। तो canal का सेक्शन बनाने के यहाँ पर मैंने क्या की, इसकी कटिंग की। मैंने यहाँ पर क्या किया, कटिंग किया। तो ये मेरी क्या है, ये नहर है जिसमें हमारा क्या पानी फ्लो होगा, जिसमें हमारा क्या पानी फ्लो होगा ऐसे। तो ये मैंने यहाँ पर ग्राउंड लेवल से नीचे पानी की इस, क्या किया, इसकी सोइल की कटिंग की। सोइल की कटिंग करने के बाद नहर का सेक्शन बनाया। सोइल की कटिंग करने के बाद मैंने नहर का सेक्शन बनाया। तो ये इसका क्या होगा, ये इसका होगा बेड लेवल। किसका, नहर का। नहर का बेड लेवल अब क्या है, नहर का बेड लेवल है ये। तो ये इसकी क्या कहलाएगी, width of, width of bed, ये कहलाएगी बेड विड्थ। ठीक है, तो ये हम इसको क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे बेड विड्थ। ये किसकी है, canal की। किसकी है ये, canal की। Canal की ये बेड विड्थ है। ठीक है, ये canal की क्या है, बेड विड्थ। अब ये देखो, ये जो स्लोप जा रहा है, ये स्लोप जा रहा है, तो ये स्लोप हम यहाँ पर देखेंगे, ये किसमें है, कटिंग में। हमने क्या किया, ये ग्राउंड लेवल से कटिंग की, ग्राउंड लेवल से कटिंग की। जब हम कटिंग करते हैं तो हम कौन सा रेशियो रखते हैं स्लोप का, one ratio one, one ratio one के रेशियो पर हम कटिंग करते हैं। तो स्लोप कितना होगा आपका, वन रेशियो वन का, यानी कि स्लोप कितना है आपका, वन रेशियो वन का। किसमें, कटिंग में। कटिंग में ध्यान रखना, स्लोप कितना लेंगे, वन रेशियो वन का। अब ये आप आए यहाँ पर मिले, यहाँ पर मिलने के बाद आप आ गए ग्राउंड लेवल पर। ग्राउंड लेवल के बाद हम यहाँ पर विड्थ छोड़ते हैं कुछ, जिसको हम क्या बोलते हैं, बर्म।
जिसको हम क्या बोलते हैं, बर्म बोलते हैं। तो ये मेरा क्या होगा, यहाँ से लेके यहाँ तक की जो विड्थ हम छोड़ते हैं, ठीक है, नहर के सेक्शन के बाद हम जो ग्राउंड लेवल आने के बाद यहाँ पर विड्थ छोड़ते हैं, इतनी इतनी विड्थ छोड़ते हैं, तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं बर्म। क्या बोलते हैं इसको, बर्म बोलते हैं। तो ये है मेरा बर्म, ये मेरा क्या है, बर्म है ये, इसको हम क्या बोलते हैं, बर्म। बर्म। इस साइड भी बर्म छोड़ते हैं और इस साइड भी बर्म छोड़ते हैं। अब देखो, आपको मैंने बताया इससे पहले लेक्चर में, ठीक है, आपके पास जो कैनाल होती है तीन टाइप की कैनाल आपके पास है। एक तो फुल्ली फिलिंग, जब पूरी ग्राउंड लेवल से ऊपर बनाई जाएगी। एक होती है फुल्ली कटिंग, जब ग्राउंड लेवल के नीचे बनाई जाएगी। एक होती है partially cutting and partially filling. तो सबके लिए बर्म क्या होता है, अलग अलग होता है। देखो, अगर berm, width of berm, width of berm, ठीक है, अगर फुल्ली कटिंग में बनाएंगे, फुल्ली कटिंग में अगर आप कैनाल फुल्ली कटिंग में बना रहे हो तो उसके लिए बर्म हम लेते हैं 1.5 डी, 1.5 डी। अब डी है यहाँ पर क्या, डी होती है आपकी वाटर की गहराई, डेप्थ ऑफ वाटर, यानी कि जहां तक आपका ये है, जहां तक आपका ये है, ठीक है, यह कैनाल की डेप्थ ही बोल सकते हो, ये होता है आपका डी, ठीक है, तो डी ये है। अब देखो फुल्ली कटिंग में आपका बर्म कितना लेंगे, 1.5 डी, ठीक, और फुल्ली फिलिंग में, हम फुल्ली फिलिंग में बात करेंगे, फुल्ली फिलिंग में हम बर्म कितना लेंगे, थ्री डी। मैंने क्या बताया, फुल्ली कटिंग में berm 1.5 D, fully filling में बर्म थ्री डी, और आधा कटिंग में और आधा फिलिंग में, यानी कि partially cutting and partially filling, यानी कि आधा कटिंग में और आधा फिलिंग में, तब बर्म कितना लिया जाता है, टू डी, ठीक है। यानी कि अगर हम इसको पार्सली कटिंग एंड फिलिंग में माने और डी यहाँ पर हम मान लें, डी हम यहाँ पर छः मान लें, डी कितना मान लें छः, तो मल्टीप्लाई किससे करेंगे, 1.5 डी, 1.5 से, ठीक है। तो ये आपकी क्या होता है, ये होता है बर्म। अब बर्म के बाद क्या होता है, जो हमारी नहर से हमने एक्सकावेशन किया, ठीक है, हमने यहाँ पर कटिंग की, कटिंग की तो भाई एक्सकावेशन करेंगे, तो खुदाई करने के बाद तो जो हमारी सोइल आएगी तो उसको कहाँ पर हम रखते हैं, तो हम उसको, उसको स्पॉइल फुलिंग बना लेते हैं बर्म के बाद। बर्म के बाद उसको हम इकट्ठी करते हैं, ठीक है, एक जगह पर, और जो ये बनाते हैं हम इसको क्या बोलते हैं, स्पॉइल बैंक, बैंक, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं, स्पॉइल बैंक या इम्बैंकमेंट भी बोलते हैं, स्पॉइल बैंक भी बोल देते हैं या इम्बैंकमेंट भी बोल देते हैं, ध्यान रखना, इम्बैंकमेंट, स्पॉइल फिलिंग या इम्बैंकमेंट भी बोल देते हैं। यहाँ पर हम इसको इकट्ठा कर लेते हैं, एक इस साइड भी और ये इस साइड। देखो इस साइड तो हम स्पॉइल फिलिंग बनाते हैं, अब इस साइड हम क्या बनाते हैं, इस साइड हमारा होता है डोबल, ठीक है, क्या बनाते हैं, डोबल, क्या बनाते हैं, डोबल। अब देखो इस साइड बर्म, बर्म के बाद हम क्या बनाएंगे यहाँ पर डोबल, एक साइड हमारा डोवल होता है, एक साइड हमारा क्या होता है, स्पॉइल फिलिंग होती है या एम्बैंकमेंट होता है, ठीक है, ध्यान रखना। अधिकतर, अधिकतर जिस समय आप नहर बनाते हो और सेक्शन उसका काटते हो तो उसके राइट साइड में हमेशा स्पॉइल फिलिंग रहता है और लेफ्ट साइड में उसके डोवल बनाते हैं। और डोवल के डोवल हम किस साइड बनाते हैं, जिस साइड हमें सर्विस रोड बनाना होता है, जिस साइड हमें सर्विस रोड बनाना होता है, ठीक है, सर्विस रोड बनाना होता है कि कोई किसी भी प्रकार की बाधा से कोई भी ट्रैफिक या कोई भी व्हीकल नहर की ओर ना गिरे, ठीक है, तो इसलिए हम उस साइड में डोवल बनाते हैं। तो डोवल के जिस साइड में हम क्या बनाते हैं, सर्विस रोड, सर्विस रोड, और इस सर्विस रोड को हम inspection road भी बोलते हैं। इस सर्विस रोड को हम क्या, inspection road भी बोलते हैं, ठीक है। अब सर्विस रोड के जस्ट बगल में हम क्या बनाते हैं, यहाँ पर ड्रेन, क्या ड्रेन बनाते हैं, क्या बनाते हैं, ड्रेन बनाते हैं। तो ये देखो, ये आप यहाँ पर क्या बना रहे हो, canal बना रहे हो। canal का इस साइड में आपने फिलिंग की तो स्पॉइल फिलिंग बना रहे हो राइट साइड में, लेफ्ट साइड में हम डोवल बना रहे हैं, डोवल की जस्ट बगल में हम क्या बना रहे हैं, सर्विस रोड बना रहे हैं, ठीक है। तो यही सब कुछ मैं बताना चाहता था आपको कि हमारा देखिए वर्म, बर्म हम अगर फुल्ली फिलिंग लेंगे तो 1.5 डी, रिपीट कर देता हूं मैं, ठीक है। और partially cutting and partially filling, आधा फिटिंग में आधा कटिंग में लेंगे तो कितना लेंगे बर्म, टू डी, और विड्थ कितनी लेंगे टू, सॉरी, और उसमें फुल्ली फिलिंग में हम कितना लेंगे, फुल्ली फिलिंग में हम कितना लेंगे, थ्री डी लेते हैं, ठीक है। अब ऐसे ही देखिए, हम अब बात करते हैं फ्री बोर्ड की। फ्री बोर्ड क्या होता है, फ्री बोर्ड क्या होता है आपका, फ्री बोर्ड होता है आपके जो इधर स्पॉइल फिलिंग और डोवेल है, डोवेल के शीर्ष से लेकर, डोवल के शीर्ष से लेकर और किसके यहाँ पर ये जहां तक आपका नहर का पानी जा रहा है, इसको बोलते हैं फुल्ली सप्लाई लेवल, ठीक है। टॉप से लेकर फुल्ली सप्लाई लेवल तक की वर्टिकल हाइट को, वर्टिकल दूरी को हम क्या बोलते हैं, फ्री बोर्ड बोलते हैं। यानी कि डोवल और एम्बैंकमेंट के शीर्ष तक, डोवल और एम्बैंकमेंट के शीर्ष तक, इस साइड में एम्बैंकमेंट यानी कि स्पॉइल फिलिंग है, यहाँ इसके शीर्ष से लेकर इसका फुल्ली सप्लाई लेवल तक की इस हाइट को, फुल्ली सप्लाई लेवल तक की इस हाइट को क्या बोला जाता है, फ्री बोर्ड बोला जाता है। क्या बोला जाता है, फ्री बोर्ड। तो हम क्या बोलेंगे, फ्री बोर्ड बोलेंगे, ठीक है। वही मैंने यहां पर लिखा है, नहर खंड के किनारों, नहर खंड के किनारों के शीर्ष तल, जो नहर खंड है उसके किनारे के शीर्ष तल, ये किनारे के शीर्ष तल है, ये नहर खंड पूरा आता है यहाँ तक, जहाँ तक हमारा स्पॉइल फिलिंग का शीर्ष तल होता है और डोवेल का शीर्ष तल होता है, तो इसके नहर खंड के किनारों का शीर्ष तल बोला जाता है वो, ठीक है। तो नहर खंड के किनारों के शीर्ष तल यानी कि टॉप लेवल तथा एफ एस एल के बीच, किसके, एफ एस एल, ये एफ एस एल है, एफ एस एल के बीच वर्टिकल दूरी, वर्टिकल दूरी फ्री बोर्ड कहलाती है। क्या? वर्टिकल दूरी फ्री बोर्ड कहलाती है। तो ध्यान रखना, जो हमारी नहर है, canal के नहर, canal के जो खंड वो है, शीर्ष खंड है, किनारे है, किनारों के शीर्ष तल से लेकर नहर खंड के किनारों के शीर्ष तल, ये डोवल इसका शीर्ष तल है, इधर ये स्पॉइल फिलिंग इसका शीर्ष तल है। शीर्ष तल से लेकर एफएसएल तक की वर्टिकल बीच की दूरी को क्या बोलते हैं? फ्री बोर्ड बोलते हैं। ठीक है, तो ये फ्री बोर्ड था। सर्विस रोड, अब हम सर्विस रोड की बात करते हैं। सर्विस रोड हम अधिकतर किस साइड में बनाते हैं? बाएं किनारे पर बनाते हैं। ठीक है, बाएं किनारे पर inspection road की विड्थ, बाएं किनारे पर inspection road की विड्थ पाँच मीटर से छः मीटर रखी जाती है। कितनी? पाँच मीटर से छः मीटर, पाँच मीटर टू सिक्स मीटर। कितनी लेते हैं? Five metre to six metre रखी जाती है। अगर हम राइट साइड में लेंगे तो यही विड्थ कितनी हो जाएगी? फोर से फाइव मीटर रखी जाती है, फोर से फाइव मीटर रखी जाती है। तो ये था ये। अब डोवल, डोवल क्या? सर्विस रोड के साथ, जो हमारी सर्विस रोड है, सर्विस रोड के साथ ही डोवल लगाया जाता है। क्यों? जो ट्रैफिक वगैरह जाता है, जो व्हीकल वगैरह जाते हैं, किसी भी कारण से वो नहर की ओर उनका एक्सीडेंटल केस ना बिगड़े, तो इस साइड हम क्या बनाते हैं? डोवल बनाते हैं। ठीक है, अब देखो, अब हम बात करते हैं स्लोप की। स्लोप हमारा कटिंग में स्लोप हम कितना लेते हैं? वन रेशियो वन का। अगर कहीं पर भी आप फिलिंग कर रहे हो, ठीक है, नहर सेक्शन में कहीं पर भी आप फिलिंग कर रहे हो, तो वहां पर रेशियो 1.5 रेशियो क्या वन का लिया जाता है, 1.5 रेशियो वन का। यानी कि जैसे ही मैंने किसमें किया, ये मेरा फिलिंग पोर्शन है, ये मेरा फिलिंग पोर्शन भाई, यहाँ से मिट्टी खोदी मैंने, यहाँ पर इकट्ठी की, यहाँ से खोदी, यहाँ पर इकट्ठी की, तो इधर क्या हो गया? फिलिंग। तो फिलिंग में हम जो स्लोप लेते हैं 1.5 रेशियो वन का लेते हैं। क्या? 1.5 रेशियो वन का, इस साइड भी और इस साइड भी 1.5 रेशियो वन का हम स्लोप लेते हैं। ठीक है, तो ध्यान रहेगा। हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन, एक आपकी होती है हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन, यहां तक आपको पता लग गया हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन क्या होती है, उसको देख लेते हैं। हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन होती है कि जो ये वाटर जहां तक फ्लो है, अभी वाटर आपका यहां तक एफएसएल तक फ्लो हो रहा है, तो इसमें कहीं पर कोई ऐसी लाइन जाएगी जिसमें से क्या है कि पानी, क्योंकि मिट्टी तो है ही है भाई, मिट्टी तो है ही है, मिट्टी में सीपेज होती है, तो पानी रिसता है ऐसे, तो पानी किस स्लोप में किस स्लोप से रिसेगा, तो उसी लाइन को हम क्या बोलते हैं, उसी लाइन को हम क्या बोलते हैं, हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन। तो ये अधिकतर जो हमारा स्लोप रहता है फोर रेशियो वन का स्लोप होता है। भाई जो पानी रिसेगा ऐसा तो नहीं कि यहाँ से ऐसे, तो कुछ ऐसा स्लोप बनाएगा। ठीक है, तो ये आखिरी यानी कि ये जो हमारी लाइन है, तो इसी को हम क्या बोलते हैं, हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन बोलते हैं। तो ये इस साइड भी ऐसे ही सीपेज होगा, रिसेगा, ठीक है, और इस साइड भी, और इस साइड भी। तो ये जो हमारा होता है हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन का स्लोप जो हमारा अधिकतर होता है फोर रेशियो वन का हमारा होता है, फोर रेशियो वन। अब वन हमारा यहाँ पर क्या होता है, वन होता है हमारा वर्टिकल ratio horizontal, ठीक है, वर्टिकल रेशियो हॉरिजॉन्टल, वन हमेशा वर्टिकल होगा, वन हमेशा वर्टिकल होगा, ठीक है। तो कुछ ये टेक्निकल टर्म थी आपकी, कुछ ये आपकी टेक्निकल टर्म थी जो आपको पता होना चाहिए कि एक तो बर्म फुल्ली फिलिंग में कितना लिया जाता है, फुल्ली कटिंग में कितना लिया जाता है, partially cutting and filling में कितना लिया जाता है, ठीक है। एक आपको पता होना चाहिए फ्री बोर्ड, बाई चांस आपको फ्री बोर्ड दे दे, फ्री बोर्ड आपको पता होना चाहिए। आपको सर्विस रोड कितना लेते हैं हम वो पता होना चाहिए, ठीक है। डोवल आपको पता होना चाहिए। अब डोवल की आपको विड्थ वगैरह बता देता हूं मैं। डोवल जिसकी शीर्ष चौड़ाई, डोवल की शीर्ष चौड़ाई पॉइंट फाइव जीरो मीटर होती है और सड़क की ऊंचाई, ठीक है, यानी कि जो ये विड्थ है, शीर्ष चौड़ाई, जो ये विड्थ है डोवल की, कितनी लेते हैं, zero point five zero metre, zero point five zero metre. और शीर्ष चौड़ाई किस साइड में, सर्विस रोड की साइड में, ये ये हाइट, ये ऊंचाई, ठीक है। ये तो फिर स्लोप दे देते हैं हम। यहां पर कितना लेते हैं, जीरो पॉइंट फाइव जीरो मीटर। कितनी होती है ये भी, ये भी आपकी होती है पॉइंट फाइव जीरो मीटर, ठीक है। अब फिलिंग हो रही है तो रेशियो क्या चलेगा, फिलिंग हो रही है तो रेशियो क्या चलेगा आपका, वन पॉइंट फाइव रेशियो वन का ही रेशियो चलेगा, ठीक। तो ये थी इस सेक्शन में कैनाल सेक्शन की कुछ टेक्निकल टर्म जो आपको पता होनी चाहिए। जैसे जैसे हम आपको बताएंगे आपकी प्रैक्टिस अच्छी होती चली जाएगी कि किस तरीके से हम बर्म ले रहे हैं, हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन हम कितनी ले रहे हैं, ठीक है, डोवल हम कितना ले रहे हैं, सर्विस रोड हम कितना ले रहे हैं। तो ऐसे ही आपकी सारी चीज़ें प्रैक्टिस होती चली जाएगी, ठीक है। तो चलिए अब हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अभी के लिए थैंक यू.